हुआ है दमादम मस्त के लंदर आपने सुना है वो लड़के गाके गए थे एक गाने का वे तरीका है दमादम मस्त के लंदर क्या हुआ है क्यों इसमें कई लफज ऐसे हैं जो गल्द कह जाते हैं तो गाने का एक तरीका है कंपोज वो ही है दमादम मस्त के लंदर शाह बाज के लंदर कहा के हुए हैं उनका गाओं को उनसा था किन किन को मुरादें दी है माई थोड़ा सा बताऊंगा कईयों ने मेरा सुना है तो सुनाने लगा हुँ दमादम मस्त के लंदर दो चरबो लास्ट राग्ज ए फड़र टूँ बतादिए बता टूँ सर्ट, लेड़ा वाल का पाट्ट, लेड़ा है मेरा था जाए्ट टाड़ा लेट पतादिक लेड़ा वगटें है मेरा बतादिक वाल को एंदर Commerce तेरा ही नाम सुनकर बाबा आया हूँ दूर से बबन ते नाम नाम मैं ये लास्ट कह रहे हैं तेरा नाम तेरा नाम सुनकर आया हूँ दूर क्यों काने का लफज का जो मतलब है वो सुर से निकलता है दूर क्या है अनजदी क्या है छोली मेरी को भर दे बाबा अपने ही नूर से जोली मेरी को भर दे अपने अपने नूर से जहां जिक्रे हबीब होता है खुदा उनके करीब होता है जहां जिक्रे हबीब होता है खुदा उनके करीब होता है जहां जिक्रे हबीब होता है खुदा उनके करीब होता है तेरी चौकर से मागने वाला बाबा कौन कहता है कि गरीब होता है तेरी चौकर से मागने वाला बाबा कौन कहता है गरीब होता है लाल मेरी पते रखी खुदा बाबाबा बाबाबा रखी ओ बाला जूले लालने अभी अभी लबस उन्होंने कहा था जिंद्री दा सेमन दा श्कीशा बाज किलंदर ना तो जिंद्री है ना श्कीशा ही है लफज है शहप बाज किलंदर का जो मुल्क था सिंद्री के रहने वाले थे इसलिए बोला सिंद्री दा जिंद्री दा नी सिंद्री दा सिंद्री दा सिंद्री दा सेमन दा सकी शहप बाज किलंदर हाथों के सकी थे बांडने वाले थे तो लफज ये है श्कीशा बाज किलंदर नी सकी लाल मेरी पते की उबला जुले लालन सिद्री दा सेवरता सकी शाबाज कलंदर सकी शाबाज कलंदर सकी शाबाज कलंदर ली दम दम देंदर सकी शाबाज कलंदर मैं दुखे आरी मर दी जावाज मैं दुख्यारी मर दी जावाज उच्या शानवालिया पीरा मैं दुख्यारी मर दी जावाज मैं दुख्यारी मर दी जावाज जे नसरी करोते मैं तर दी जावाज कोई नहीं मेरा तेरे सिवा धुले लालन कोई नहीं मेरा तेरे सिवा धुले लालन पाति रख्यों बला पाति रख्यों बला कि लोगों की पत रखी एक दिन का वाक्या है छोटे छोटे बच्चे सकूल से आए दिल में सोचने लगे चलो बेरी के पेड से चल कर बेर खाएंगे उस बेरी के पेड के नीचे शाबाज के लंदर नमाज बुजार रहे थी बच्चों ने ये नहीं सोचा कि कोई नमाज बुजार रहा है रास्ते में से पत्थर पकड़े और बेरी को मारे बेरी से बेर उठाए दुखा लिए दूसरा पत्थर मारा बेरी से बेर गिरे उठाकर खा लिए जब तीसरा पत्थर मारा वो बेरी के नहीं लगा शहबाज कि लंदर की पीठ में जा लगा बहुत तैश में आकर कहने लगे अरे बच्चों यह पत्थर किसने मारा उसको श्राप दे देना है बहुती समझदार बच्चे थे हाथ जोड़कर खड़े हो गया बाबा बाबा यह तो पत्थर हम बेरी को मारते हैं पत्थर खाकर बेरी हमें खाने के लिए बाबा बेर देती है यही पत्थर आप दो जग जहां वाली के लगा बाबा आप क्या दे रहे हो फकीर ला जवाब हो गये के बच्चों ने स्वाल कैसा कर दिया शांती रूप में आ गये तो कहने लगे बेटा दुबारा कहना बाबा आप कहते हो पत्थर पीठ में मारा श्राफ दे दे ना ये तो पत्थर हम बेरी को मारते हैं पत्थर खाकर बेरी हमें खाने के लिए बाबा बेर देती है यही पत्थर आप दो जग जहां वाली के लगा बाबा आप क्या दे रहे हस के फकीर कहने लगे अरे बेटा अ पत्थर खाकर आपको खाने के लिए बेर दे सकती है अरे हम तो फकीर हैं माँग लो जो कुछ माँगना है पर फकीर के तीन कौल होते तीनों में से मांग लेना तो बच्चे क्या मांगते बाबा शिराफ की जगे माफी दे दो अरे दूसरा वाक मांग लो बाबा माफी दे दो अरे बेटा तीसरा वाक मांग लो बाबा हमारी पत रख लो हमें माफी दे दो हस कर फकीर कहने लगे अरे जाओ आपको इस जहां की वी माफी उस जहां की वी माफी बाबा हमें दो जग जहां कि आपने माफी रे दी है हम तो यही कहेंगे क्या लफस चारे चराग गाने वालों ने मी कहा है चारे चराग तेरे बलन हमेशा चराग जो बलते हैं वो खत्म हो जाते है जो जगते हैं वो दिन रात ही जगते है चारे चराग तेरे जगन हमेशा इतने ताजदार हुए हैं इतने अमीर हुए हैं किसी की कबर पर चराग जगते नहीं देखे ताजदारां दे न अमीरां दे दीवे जगते सदान फकीरां दे दीवे जगदे सदा फकीरां दे आस्ता वही है फकीरों ने क्या गिया मेरी किस्मत मेरी किसमत बदल के रख दिती ऐसे करम होई ने पीरां दे दीवे जग दे सदां फकीरां दे सूली तो सूले ने कर दें दे रुख बदल दें दे लकीरां दे दीवे जग दे सदां फकीरां दे चारे चराग तेरे जगन हमेशा चारे चराग तेरे जगन हमेशा शाम होते ही चरागों को बुझा देता हूँ मैं लोग शाम को चराग जगाते हैं उनके मानने वाला ले ये लास्ट बोल कहरा हूँ उनका चराग कौम सा है जगने वाला एक तो शाम पड़गी जो मना रहे हैं एक लोग शाम परगी जो मना रहे हैं